हेलो नमस्कार दोस्तों, आज एक नए ऑफिशियल अपडेट के साथ आप सभी लोगों के सामने आ रहे हैं। ये जो अपडेट मैं आप सभी लोगों के लिए लेकर के आ रहा हूं, ये इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट का एक छोटा सा पार्ट है, जिसको कि हम लोग लॉ ऑफ पार्टनरशिप के नाम से जानते हैं। जी हाँ साथियों, जैसा इसका नाम है पार्टनरशिप एक्ट, मीन्स कि एक से ज़्यादा यहाँ पे सबसे तो पहले आपको ये पता चल गया कि जब जब हम पार्टनरशिप की बात करते हैं तो उसमें एक से ज़्यादा लोगों की सहभागिता होती है, तभी हम जा करके क्या करते हैं, पार्टनरशिप करते हैं। और यही काम हम कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में भी करते हैं, क्योंकि अकेला बंदा अकेले से कैसे कॉन्ट्रैक्ट कर सकता है, ऐसा पॉसिबल नहीं है। तो कॉन्ट्रैक्ट की चाहे हम बात करें या फिर पार्टनरशिप एक्ट की बात करें, यहाँ पे बार बार हमको पार्टनर देखने के लिए मिलेगा, चाहे वो पार्टनर किसी भी नेचर का हो सकता है, चाहे वो डॉर्मेंट पार्टनर हो सकता है, स्लीपिंग पार्टनर हो सकता है, वर्किंग पार्टनर हो सकता है, किसी भी नेचर का पार्टनर हो सकता है। हम पढ़ेंगे यहाँ पे पूरे के पूरे कॉन्सेप्ट को डील करने वाले हैं लॉ ऑफ पार्टनरशिप एक्ट में। ये जो एक्ट पास हुआ था दोस्तों, ये है 1932 का एक्ट है। जब आप एमसीक्यू सेशन को सॉल्व करेंगे तो आपसे रेंडमली ऐसा क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि जो लॉ ऑफ पार्टनरशिप एक्ट है ये कब पास किया गया था, तो यही 1932 में लॉ ऑफ पार्टनरशिप एक्ट को पास किया गया था। ये थी बेसिक इंफॉर्मेशन जो कि मैं आप सभी लोगों को एक एक करके यहां पर दे रहा हूं। अब हम बात करते हैं डेफिनेशन की और नेचर ऑफ पार्टनरशिप, क्योंकि मैं आप सभी लोगों को ऑलरेडी बता चुका हूं कि क्या होता है पार्टनरशिप। पार्टनरशिप का मतलब सिंपल ये होता है कि एक एक पार्टी रहेगी, एक बी पार्टी रहेगी, और दोनों पार्टीज आपस में क्या करेगी, किसी चीज पे बातचीत करेगी, और बातचीत करके क्या बनाएगा, वहां पे लीगल रिलेशनशिप क्रिएट करेगा। और जैसे ही लीगल रिलेशनशिप क्रिएट हो जाएगा वहां पे वो एक पार्टनरशिप बन जाएगा उनका। तो आइए देखते हैं क्या कहा जा रहा है इनके डेफिनेशन में और क्या है इनका नेचर जब हम पार्टनरशिप की बात करते हैं। तो यहां पे आपको देखने के लिए मिल रहा होगा the partnership act 1932। Basic बात तो यह है कि जो हमारा पार्टनरशिप एक्ट है वो 1932 में पार्लियामेंट ऑफ इंडिया के द्वारा एक लॉ पास करके इनको क्या कर दिया गया था, बना दिया गया था। साथ ही साथ लिखा है an act enacted by parliament of India to regulate partnership firm in India. ये बेसिक इंफॉर्मेशन है और ये हर एक स्टूडेंट को ये बेसिक इंफॉर्मेशन पता है कि क्या होता है पार्टनरशिप, क्योंकि मैं ऑलरेडी आप लोगों को इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट के बारे में बता दिया। मैं आप सभी लोगों से ये भी उम्मीद करता हूं कि आप लोगों ने इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट का जनरल प्रोविजंस जरूर पढ़ा होगा, सेक्शन नंबर 1 से लेकर के सेक्शन नंबर 75 के बीच में। वहां पे आपने देखा होगा कि अगर वहां पे कॉन्ट्रैक्ट किया जाता है तो क्या एक माइनर किसी से जाकर के कॉन्ट्रैक्ट कर सकता है? नहीं कर सकता है। लेकिन आपको एक केस भी देखने के लिए मिला होगा, मोहरी बीबी दास मोहरी बीबी वर्सेस धर्मोदास घोष का एक मामला आपको देखने के लिए मिला होगा कि माइनर होने के बावजूद भी उन्होंने क्या कर लिया था, एट that time contract में एंटर कर लिया था। तो इन सभी केसेस को भी आपने जनरल प्रिंसिपल्स में कहीं ना कहीं पढ़ने का काम किया होगा, और वही चीज हम यहां पे भी क्या कर रहे हैं, इस पार्टनरशिप एक्ट के भी अंतर्गत पढ़ने का काम हम कर रहे हैं। आगे देखिए कह रहा है it is based on the English partnership act 1890। ये आज का कॉन्सेप्ट नहीं है। जब जब हम पार्टनरशिप की बात करेंगे तो ये आज हमारे द्वारा और आपके द्वारा ये तैयार किया गया नहीं है, ये 1890 में अंग्रेजों के जमाने में ही तैयार कर दिया गया था। उसी को हम लोग क्या किए हैं, उसी को हम लोग पॉलिसिंग किए हैं। जो चीज हमको नहीं अडॉप्ट करना था उस चीज को हम लोगों ने रिपील कर दिया है, हटा दिया है, और जिसको हमें अडॉप्ट करना था वो हमने 1932 के इस एक्ट में हम लोगों ने क्या कर लिया है, अडॉप्ट कर लिया है। और इसको पावर कहां से मिला है, तो पावर पार्लियामेंट ऑफ इंडिया के द्वारा इसको पावर दिया गया है। आगे देखिए क्या लिखा है, कह रहा है it came on force on 1 October 1932। ये भी आपके एमसीक्यू examination के लिए एक क्वेश्चन बन जाता है कि कब ये पास हुआ था। यहां जहां जहां से क्वेश्चन बन रहा है उन सभी जगहों को हम एक एक करके टारगेटेड करते हुए चल रहे हैं, क्योंकि वहां से कंटिन्यूअसली आपके examination में क्वेश्चन पूछे ही जाएंगे, और जब जब क्वेश्चन पूछे जाएंगे तब तब आपका मार्क्स यहीं से आपको मिलने वाला है। साथ ही साथ कह रहा है previously the law relating to the partnership were contained in the contract act 1872। ये अभी भी हम लोग यही लॉ पढ़ते हैं। जब जब हम कॉन्ट्रैक्ट की बात करते हैं तो वही पुराना वाला हमारा घिसा पीटा लॉ हमको देखने के लिए मिलता है, इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट 1872। आपको पता है कि कंपनी एक्ट भी क्या कर लिया, अपने आप को इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट से निकालने का काम कर दिया। और कंपनी एक्ट आज आपको इतना मोटा बल्कि देखने के लिए मिलेगा, जो कि 2013 में पार्लियामेंट ऑफ इंडिया के द्वारा पास किया था। इसलिए किया गया था 1872 का कानून, इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट की हम बात करते हैं, 1872 का कानून, इतना पुराना कानून, वहां पे किस चीज की बात की जाती थी, तो वहां पे पुराने पुराने चीजों की बात की जाती थी। ऐसा अब जमाने में नहीं हो रहा है। तो जो चीज हमें नहीं चाहिए उस चीज को बाय the timing हम क्या कर रहे हैं, उस चीज को हम रिपील करते हुए चल रहे हैं। जैसे कि आप लोगों ने देखा होगा कि पार्लियामेंट ऑफ इंडिया ने 3 नए क्रिमिनल कानून को भी ला दिया, बीएनएस ला दिया, बीएसए ला दिया और बीएनएसएस ला दिया। इसलिए ला दिया क्योंकि समय की मांग थी, और समय की मांग को ही फुलफिल करने के लिए पार्लियामेंट बैठा है। अगर पार्लियामेंट जैसी संस्था ना होती तो आज भी हम वही इंडियन पेनल कोड आज 100 साल फिर घसीट ले जाते हैं, वही सीआरपीसी फिर हम घसीट ले जाते हैं और वही इंडियन एविडेंस एक्ट फिर घसीट ले जाते हैं। लेकिन समय बदल चुका है, अब साइबर फ्रॉड आ रहा है, अब क्वाइन से रिलेटेड हम ऑफेंस को पढ़ के क्या कर लेंगे।
आप लोग खुद ही लिटरेट आदमी, आप लोग बताइएगा कि अगर क्वाइन से रिलेटेड कोई ऑफेंस हमको दे रहा है इंडियन पेनल कोड में, तो अब हम क्या कर सकते हैं, उसकी रेलिवेंसी क्या है क्वाइंस की। गवर्नमेंट स्टैंप की बात करता है, कौन परचेस करता है गवर्नमेंट स्टैंप? नहीं कोई परचेस करना चाहता है, कोई सिक्के में कोई क्वाइंस में नहीं डील करना चाहता है। समय की मांग बढ़ गई और समय की जैसे जैसे मांग बढ़ी वैसे वैसे चीजों को चेंज करता हुआ चलता है हमारा पार्लियामेंट ऑफ इंडिया। साथ साथ कर रहा है in this chapter number 11 section 239 to section 266 के अंतर्गत इसको क्या किया गया था, डिफाइन किया गया था। हल्का सा छोटा सा प्रोविजन इसका दे रखा था इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट 1872 के अंदर, but the provisions were not found satisfactory and hence the chapter was repealed and a new separate partnership act was enacted. ये मैं कहानी इसलिए बता रहा हूं, इसलिए भूमिका आप सभी लोगों के सामने बांध रहा हूं, जिससे कि आपको लॉन्ग टर्म तक ये चीजें याद रहेगी। जब तक ज्यादा दिनों तक आप याद रखेंगे, कोरिलेट करके जब आप main examination की आंसर राइटिंग को फ्रेम करेंगे, एट that time भी आप इन सभी चीजों को आसानी से लिख सकते हैं। पता रहेगा कि हाँ ये इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट का कहीं ना कहीं बिछड़ा हुआ भाई है, जो कि हमको कहां देखने के लिए मिल रहा है, हमें partnership act 1932 के रूप में हमको देखने के लिए मिल रहा है। इसका जड़ आपको पता चलेगा, साथ ही साथ आपको यह भी पता चलेगा कि ये जो हमारा partnership act है ये आज का partnership act नहीं है, ये अंग्रेजों के जमाने का कानून है। और अंग्रेजों के जमाने का कानून हमारे लिए क्या था, सेटिस्फैक्ट्री नहीं साबित हो रहा था। तो इसको क्या किया गया, समय की मांग थी और समय की मांग के द्वारा इसको क्या कर दिया गया, इसको रिपील्ड कर दिया गया। इन सभी चीजों को मैं यहां पे आपको एक कहानी के माध्यम से बताता हुआ चल रहा हूं। आगे लिख रहा है this act extend to the whole of India except Jammu and Kashmir की बात कर रहा है। ये बात अब ये भी चेंज हो गया, क्योंकि मैं बार बार समय की बात कर रहा हूं। समय सबसे ज्यादा बलवान होता है। कभी की बात करें, सबका समय आता है और इसका समय भी अब समाप्त हो चुका। जो एक्सेप्ट की बात करता था, जम्मू एंड कश्मीर की बात कर रहा है, इसको भी अब समाप्त कर दिया गया। आपको पता है कि J&K reorganisation act पास हो गया है। क्या पास हो गया है? J&K reorganisation act. कब पास हुआ था? तो 31 अक्टूबर 2019 को यह एक्ट हमारा पास हो गया था। और इस एक्ट के पास हो जाने के बाद जितने भी हमारे सेंट्रल लेवल के कानून हैं वो सभी के सभी कहां पे अप्लाई होते हैं, तो धूमधाम से जम्मू एंड कश्मीर में भी अप्लाई होते हैं। तो अब ये एक्सेप्ट जो वर्ड है इसको अब हटा दिया ना चाहिए, हट चुका है, हटा देना नहीं चाहिए, ये हट चुका है। जो भी हमारा एक्ट है कहां पे लागू होता है, तो होल ऑफ इंडिया में एकदम होशो हवास में लागू होता है। और कैसे इसको हटाया गया है, तो यही J&K reorganisation act पास किया गया था। कब पास किया गया था? पार्लियामेंट ऑफ इंडिया के द्वारा। तो 31 अक्टूबर 2019 को ये एक्ट पास किया गया था। और इस एक्ट को पास करके ही संपूर्ण भारत में कोई भी केंद्र का कानून लागू किया जाता है।
ये बात आप सभी लोगों को समझ में आ गई। अब नेक्स्ट पॉइंट की हम बात करते हैं। इतनी भूमिका जो मैंने आपको पिछले 5-7 मिनट में मैंने बताया, ये मैं उम्मीद करता हूं आप लोगों को एक एक चीजें समझ में आ गई होगी। आगे देखिए, partnership is the relations between person who have agreed to share the profits of a business. जब जब हम पार्टनरशिप की बात करते हैं, आपने अक्सर गांव में भी सुना होगा, शहरों में भी सुना होगा कि हम लोग जो ये बिजनेस कर रहे हैं ये पार्टनरशिप में हम लोग कर रहे हैं। मीन्स कि 2 लोग, 3 लोग, 4 लोग, जितने भी लोग हो सकते हैं उतने लोग मिल करके इस बिजनेस को हम क्या करना चाहते हैं, हम परफॉर्म करना चाहते हैं। कोई जैसे हम एक एग्जाम्पल लेना चाहें तो एग्जाम्पल के तौर पे मैं आपको यहाँ पे थोड़ा सा मैं बताना चाहूंगा। जैसे कि मान लीजिए एक पार्टनर ए है, एक पार्टनर बी है, एक पार्टनर सी है, एक पार्टनर डी है। ये सभी के सभी क्या हैं, ये सभी के सभी यहाँ पे पार्टनर है। ए लगाया यहाँ पे 10,000 रुपीज, ये लगाए 5,000 रुपीज, ये लगाए 3,000 रुपीज और ये भाई साहब लगाए 2,000 रुपीज। ये तीनों सभी लोगों का क्या हो गया, एक यहाँ पे पार्टनरशिप हो गया और पार्टनरशिप होने के साथ साथ यहाँ पे क्या हो गया, यहाँ पे 10, 15, 20, 20,000 रुपए यहाँ पे क्या हो गए, 20,000 रुपए यहाँ पे इकट्ठा हो गए। बात समझिए कैसे पार्टनरशिप में बिजनेस किया जाता है। अगर भाई साहब ए जो हैं ये 10,000 रुपए इन्वेस्ट किए हैं तो इनको प्रॉफिट कितना चाहिए? अगर आप लोग समझदार व्यक्ति हैं तो इनको कितना प्रॉफिट चाहिए, तो इसी 10,000 पे तो इनको प्रॉफिट चाहिए। अगर ये सर 5,000 रुपए इन्वेस्ट किए हैं तो इनको कितना पैसा चाहिए, 5,000 पे ही प्रॉफिट चाहिए। जो प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो की बात की जाती है, किसकी हम बात कर रहे हैं, तो प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो की बात की जाती है। तो ये 3,000 लगाए तो 3,000 के बिहाफ पे इनको रेशियो जो भी प्रॉफिट होगा, जो भी लॉस होगा ये बेयर करेंगे। अगर इन्होंने 2,000 रुपए लगाया है तो 2,000 रुपए पे ये प्रॉफिट को और लॉस को दोनों को यहां पे क्या करने का काम करेंगे, दोनों को वो यहां पे बेयर करने का काम करेंगे। इसी के साथ साथ एक टर्मिनोलॉजी चलता है डिबेंचर। आप कहेंगे कि ये क्या है डिबेंचर। जब हम शेयर के कॉन्सेप्ट को पढ़ेंगे, जब शेयर मार्केट के कॉन्सेप्ट को पढ़ेंगे तो शेयर मार्केट में भी हमको क्या देखने के लिए मिलता है, हमको एक डिबेंचर देखने के लिए मिलता है और एक डिविडेंड हमको देखने के लिए मिलता है। दोनों वर्ड्स को मैं लिख देता हूं, क्या देखने के लिए मिलता है, तो एक शेयर हमको देखने के लिए मिलता है और दूसरा डिविडेंड हमको देखने के लिए मिलता है। जब जब हम डिबेंचर की बात करते हैं तो डिबेंचर क्या होता है, एज अ लोन होता है। डिबेंचर क्या होता है, एज अ लोन होता है। और जब जब हम डिबेंचर की बात करते हैं दोस्तों तो कभी भी आप देखेंगे तो 12% @12% लिखा रहेगा, @15% लिखा रहेगा। जो भी परसेंट लिखा रहेगा उसी परसेंटेज के रेट पे आपको क्या देना पड़ेगा। जब आप डिविडेंड कंपनी कोई इशू करती है, कोई डिविडेंड कंपनी लेती है, तो इस रेट पे इसको क्या देता है, इस रेट पे यहां पे वो टैक्स जमा करने का, टैक्स नहीं लोन के तौर पे होता है, लोन यहां से लेता है, जैसे कि 15% के हिसाब से लोन ले लिया डिबेंचर के रूप में। और जो लोग शेयर इशू करवाते हैं, जो लोग शेयर प्राप्त करते हैं, उनको क्या मिलता है, उनको प्रॉफिट और लॉस इसी डिविडेंड के फॉर्म में उनको मिलता है। यह बात भी यहां पे समझ में आप लोगों को आ गई है। अभी हम आगे चलेंगे और शेयर मार्केट के भी कॉन्सेप्ट को यहां पे इसी पार्टनरशिप एक्ट के ही अंतर्गत समझने का हम काम करेंगे। तो ये चीज आप लोगों को समझ में आ गया कि जब एक पार्टनरशिप की बिजनेस होती है तो पार्टनरशिप बिजनेस में क्या होता है, प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो होता है। जो जितना लगाया है भैया उसी के बिहाफ पे उतना उसको प्रॉफिट मिलने वाला है, और अगर लॉस होता है बिजनेस में तो उसी के अकॉर्डेंस में वहां पे उसको लॉस भी बेयरर करना होगा। वही कॉन्सेप्ट यहां पे समझाने का काम किया जा रहा है। शेयर the profits, यहां पे आप देखिए, share the profits of a business carried on by all और any of them acting of all. जो भी पार्टनरशिप्स वहां पे बैठ करके, जो लोग भी मिलकर के पार्टनरशिप का बिजनेस रन कर रहे हैं, जो भी उन्होंने इन्वेस्ट किया है उसी के अकॉर्डिंग वो प्रॉफिट को शेयर भी करेंगे। आगे दे रहा है, this definition is contained in section number 4 of Indian Partnership Act 1932। ये सिंपल बता रहा है कि ये जो डेफिनेशन हमको देखने के लिए मिलेगा वो कहां पर देखने के लिए मिलेगा, तो जब जब हम indian partnership act 1932 को पढ़ेंगे और वहां पे सेक्शन नंबर 4 के पास जाएंगे तो सेक्शन नंबर 4 खोल करके रख देगा, कह देगा भाई साहब आप देख लीजिए पार्टनरशिप क्या होता है और किसको कहते हैं पार्टनरशिप, पार्टनरशिप में क्या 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 चीजें शेयर की जाती हैं, क्या क्या चीजें बेयर की जाती हैं, इन सभी चीजों की कहानी सेक्शन नंबर हमारा 4 बताएगा। अभी हम आगे चलेंगे तो उसको भी डील करने वाले हैं। अब डेफिनेशन को हम यहां पर देखने वाले हैं कि क्या कह रहा है डेफिनेशन ऑफ पार्टनरशिप। थोड़ा सा डेफिनेशन भी हम जान जाएं क्योंकि हमारे main examination के पॉइंट ऑफ व्यू से हमें फाइनली इन्हीं सभी चीजों को लिखने की आवश्यकता होगी। कह रहा है partnership, partnership firm and firm name. सबसे तो पहले जब जब हम पार्टनरशिप की बात करेंगे तो पार्टनर्स का वहां पे नाम होगा और एक जो फर्म होगा उस फर्म का भी नाम होगा। साथ ही साथ हम यहीं पे ज्वाइंट वेंचर की भी बात करेंगे। किसकी बात करते हैं? Joint venture. आप लोगों को आज कई नए नए वर्ड्स सुनने के लिए मिलेंगे, कई नए नए कॉन्सेप्ट आपको सुनने के लिए मिलेंगे। यहां पे हम ज्वाइंट वेंचर की बात करते हैं। अब आप कहेंगे अभी तक तो अभी हम पार्टनरशिप को देख रहे थे, ये ज्वाइंट वेंचर क्या होता है? ठेकेदारी का नाम आप लोगों ने सुना होगा। कुछ टाइम के लिए हम लोग क्या करते हैं, दो लोग तीन लोग आपस में मिल करके एक वेंचर क्रिएट करते हैं। यह भी जस्ट लाइक ए पार्टनरशिप ही होता है। जब जब हम ज्वाइंट वेंचर की बात करते हैं यह भी जस्ट लाइक पार्टनरशिप ही होता है, लेकिन इसका जो कॉन्सेप्ट होता है यह पार्टनरशिप से थोड़ा सा अलग कॉन्सेप्ट होता है। अभी आगे चलेंगे और ज्वाइंट वेंचर के भी कॉन्सेप्ट को यहां पे डील करने का काम करेंगे। अब यहां पर देखिए करा है, partnership is the relation between person who have agreed to share the profit of a business carried on by all or any of them acting for all. ये चीज आप लोगों को समझ में आ गई है। यहां पे क्या कह रहा है, साफ साफ वही सिंपल बात कर रहा है कि जो भी हम पार्टनरशिप करते हैं वो किसके लिए करते हैं, तो सिर्फ और सिर्फ प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो के लिए करते हैं। हम सिर्फ और सिर्फ प्रॉफिट को शेयर करना चाहते हैं, लॉस को शेयर करना चाहते हैं, और इसीलिए हम क्या करते हैं, ये पार्टनरशिप वाला बिजनेस रन करते हैं। मान लीजिए कि अगर एक व्यक्ति है, उसे एक बिजनेस रन करने में 1 लाख रुपए की आवश्यकता है, लेकिन भाई साहब के पास मात्र 60,000 ही रुपए उनके पास अवेलेबल हैं, 40,000 रुपए की और आवश्यकता लगेगी। ये ए भाई साहब हैं, किसी अपने दोस्त से कहेंगे भैया बी तुम ऐसा करो कि तुम क्या करो, तुम हमें 40,000 रुपए और हमें तुम दे दो। अगर तुम 40,000 रुपए हमको दे देते हो तो हम दोनों लोग मिल करके क्या करेंगे, दोनों लोग मिल करके एक बिजनेस स्टार्ट करेंगे। हम 60% का प्रॉफिट गेन करेंगे और तुम 40,000 रुपए का प्रॉफिट गेन करना। अगर लॉस होता है तो जो भी रेशियो है, 40,000 का रेशियो में अगर लॉस होता है तो तुम इस अमाउंट पे लॉस को बेयर करना, और अगर लॉस होता है तो हम 60,000 इन्वेस्ट किए हैं, हम 60,000 के बिहाफ पे लॉस को बेयर करेंगे। यही सिंपल कॉन्सेप्ट होता है partnership act में, पार्टनरशिप जो हम लोग पढ़ रहे हैं। आगे देखिए क्या लिखा है। आगे की अगर हम बात करते हैं तो आगे यहां पे कहना चाहता है कि एक minute, person who have entered into partnership which one another are called individuality. देखिए जब हम सोल प्रोप्राइटरशिप की बात करते हैं, अभी तक तो हम लोग पार्टनरशिप की बात कर रहे हैं, अब एक नया कॉन्सेप्ट आ जाता है सोल प्रोप्राइटरशिप। क्या? Sole proprietorship. अब आप कहेंगे कि ये सोल प्रोप्राइटरशिप क्या होता है, किसको सोल प्रोप्राइटरशिप कहते हैं? तो सोल प्रोप्राइटरशिप का मतलब होता है कोई एक व्यक्ति खुद का ही वो दुकान कर रहा हो, खुद का ही किसी भी प्रकार का कोई बिजनेस कर रहा हो, तो सोल का मतलब अकेला है, अकेले कर रहा है, प्रॉफिट होगा तो वही भाई साहब बेयर करेंगे, लॉस होगा तो वही भाई साहब बेयर करेंगे। अब यहां पे डेफिनेशन को पढ़िए क्या दे रहा है, person who have entered into partnership with one another are called individuality, partners and the collectively a firm and the name under which their businesses are carried is called a firm name. जब दो पार्टनर मिलकर के एक बिजनेस को परफॉर्म करते हैं तो उसका नाम कोई फर्म का नाम दिया जाता है। आप देखते भी होंगे कि हाँ हम ये सामान इस फर्म से परचेस कर रहे हैं या फिर इस लिमिटेड कंपनी से या व्हाटएवर जहां से हम परचेस करते हैं उसको कर रहे हैं, और उसको नाम क्या दिया जाता है, वहां पे जिस भी चीज का नाम दिया जाता है तो उस फर्म के नाम से कोई भी बिलिंग होती है, चाहे कोई भी चीज किया जाता है किसके नाम से, पार्टनरशिप में, तो इसी फर्म के नाम से। लेकिन जब हम यहीं पे सोल प्रोप्राइटरशिप की बात करेंगे तो सोल प्रोप्राइटरशिप बिल्कुल डिफर होता है इन सभी चीजों से। इसलिए डिफर होता है क्योंकि सोल प्रोप्राइटरशिप में एक व्यक्ति होता है, उसी वही मालिक होता है, वही वहां का नौकर भी होता है। सारा का सारा काम इन्हीं भाई साहब को करना है जब जब हम सोल प्रोप्राइटरशिप की बात करते हैं। तो इसलिए मैं बार बार इन सभी कॉन्सेप्ट को आप सभी लोगों के सामने डील करता हुआ चल रहा हूं, क्योंकि इन सभी कॉन्सेप्ट से कहीं ना कहीं आपको क्वेश्चंस देखने के लिए आपके प्रिलिमिनरी examination में मिल जाएगा कि सोल प्रोप्राइटरशिप क्या होता है, पार्टनरशिप फॉर्म क्या होता है, पार्टनरशिप में किस तरह से प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो किया जाता है, क्या सिर्फ और सिर्फ प्रॉफिट को ही शेयर किया जाता है, लॉस हो जाता है तो भाग जाया जाता है, नहीं, इन सभी चीजों को शेयर किया जाता है। इन सभी चीजों के बारे में जानकारी बाय the timing provide की जाती है। आगे देखिए, it quite clearly portrays of the following of the essence for the feature of the partnership। अब यहां पे फीचर्स को देखिए, क्या क्या फीचर्स यहां पर दे रखे हैं पार्टनरशिप के। पहला अगर हम फीचर की बात करते हैं, that it is the result of an agreement. Partnership कब टेक प्लेस करेगा, ये रिजल्ट होता है किस चीज का, एग्रीमेंट का। और मैंने आप सभी लोगों से पहले ही बता दिया था कि इन्फोर्सिएबल बाय क्या होना चाहिए, लॉ होना चाहिए। मैं बार बार इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट के पास जाऊंगा और किसके पास जाऊंगा, इनके जनरल प्रिंसिपल्स के पास जाऊंगा। कहां पे जाऊंगा, तो इनके जनरल प्रिंसिपल के पास जाएंगे। और जनरल प्रिंसिपल कहां से, सेक्शन नंबर 1 से लेकर के सेक्शन नंबर 75 को हम पढ़ने का काम करेंगे, क्योंकि वहां पे हमको देखने के लिए मिलता है सेक्शन नंबर 10 हमको देखने के लिए मिलता है, सेक्शन नंबर 11, 12, 13, 14, 15, इन सभी चीजों को हम देख करके क्या करते हैं, एक एग्रीमेंट क्रिएट करते हैं। और एग्रीमेंट का डेफिनेशन भी हमको सेक्शन नंबर 2 के अंतर्गत देखने के लिए मिल जाएगा। बाय the timing आप लोग जरूर एग्रीमेंट के डेफिनेशंस को आप देख लीजिएगा कि एग्रीमेंट का डेफिनेशन इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में क्या कहता है। पहली बात यहां पे आपको मिल गई। दूसरी बात क्या कह रहा है, it is organised to carry on a business. Partnership जो किया जाता है, पार्टनरशिप का रिजल्ट क्या होता है? पार्टनरशिप का रिजल्ट ये होता है कि हम एक एग्रीमेंट कर रहे हैं, एग्रीमेंट करके हम क्या करेंगे, किसी ना किसी बिजनेस को परफॉर्म करने का काम करेंगे। किस चीज को करेंगे, तो किसी ना किसी बिजनेस को परफॉर्म करने का काम करेंगे। जैसे आपने यहां पर देखा था फर्म, ये क्या करते हैं, कोई ना कोई फर्म नेम यहां पे क्रिएट करेंगे, किसी ना किसी फर्म को यहां पे क्या करेंगे, क्रिएट करने का काम करेंगे। कब? जब ये किसी ना किसी भी प्रकार का कोई भी पार्टनरशिप क्रिएट कर लेंगे तब। नेक्स्ट की हम बात करते हैं, थर्ड पॉइंट क्या कह रहा है, कह रहा है that the person concerned agreed to share the profit of the business. भाई सबसे तो इंपॉर्टेंट यही है। अगर मान लीजिए कि मैं और आप एक पार्टनरशिप फर्म में इंटर हो रहे हैं, मेन पर्पस क्या है पार्टनरशिप में आने का? भैया प्रॉफिट में पैसा कमाना। क्या करना?
मैं काम कर रहा हूं, मैंने इन्वेस्ट किया, मैंने काम किया भी, मैंने इन्वेस्ट भी किया, तो मुझे क्या मिलना चाहिए? मुझे ये मिलना चाहिए। क्या मिलना चाहिए? तो प्रॉफिट मिलना चाहिए, क्योंकि हर जगह काम लोग पैसे के लिए ही कर रहे हैं, लाभ के लिए ही कर रहे हैं। तो मेन जो ऑब्जेक्टिव है हमारा, चाहे वो पार्टनरशिप बिजनेस हो, चाहे वो सोल प्रोप्राइटरशिप बिजनेस हो, या फिर हमारा शेयर ही मार्केट क्यों ना हो, हम वहां पे क्या करना चाहते हैं? हम वहां पे प्रॉफिट्स को गेन करना चाहते हैं। और इसी प्रॉफिट को गेन करने के लिए तरह तरह के कार्य को किया जाता है, और उसी तरह का कार्य एक ये भी है पार्टनरशिप एक्ट। आगे देखिए फोर्थ वाले पॉइंट में क्या दे रहा है। फोर्थ पॉइंट कह रहा है कि that the business is to be carried on by all or any of them acting for all. इन सभी चीजों को क्या किया जाता है, किस लिए किया जा रहा है? तो सिर्फ और सिर्फ ये सारी की सारी चीजें प्रॉफिट को पाने के लिए, प्रॉफिट कमाने के लिए ही किया जा रहा है। इतनी बात हमारा ये इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट नहीं बल्कि indian partnership act हमको बता रहा है। अब आगे देखिए यहाँ पे जो जो रेलिवेंट सेक्शन है, सिर्फ और सिर्फ हम रेलिवेंट प्रोविजंस को ही यहाँ पे डील करते हुए चल रहे हैं। सेक्शन नंबर 6 क्या कह रहा है? Section 6 of this act determine the mode of the partnership where it determines whether a group of person is a firm or not. यहां पे कह रहा है कि जो ग्रुप ऑफ पर्सन होता है क्या वो फर्म होता है कि नहीं होता है। सिंपल बात ये कह रहा है। और मैं आप लोगों से ऑलरेडी बता चुका हूं कि पार्टनरशिप में क्या होता है, एक फर्म होता है और फर्म का नाम होता है। आगे देखिए क्या कह रहा है, और whether a person is a partner in the firm or not regard it's given to the real relation between the partnership, section number 6 state. जब हम सेक्शन नंबर 6 के पास चलेंगे तो हम एक एक चीजों को, एक एक धागों को खोल करके समझने का और पढ़ने का काम करेंगे कि सेक्शन नंबर 6 हमसे क्या कहना चाहता है, क्या कह रहा है कि पार्टनरशिप क्या होता है, किसको हम पार्टनरशिप कहते हैं, पार्टनरशिप में किसको कहते हैं, पर्सन जो होता है क्या वही फर्म होता है या नहीं होता है। इन सभी चीजों को अभी हम सेक्शन नंबर 6 के पास चलेंगे और देखने का काम करेंगे। अब यहां पे कह रहा है कि mode of determining existence of partners की बात कर रहा है। अब मोड वगैरह को देखने की बहुत आवश्यकता नहीं है, जो जो इंपॉर्टेंट है उन्हीं सभी चीजों को हम यहां पर देखने का काम करेंगे। अब यहां पर देखिए एक और इंपॉर्टेंट आ गया, पार्टनरशिप एट will की बात करते हैं। ये इंपॉर्टेंट है, यहां से आपके examination में जब जब आप प्रीवियस ईयर पेपर को देखेंगे तो यहां से आपके examination में क्वेश्चन पूछा गया है। पार्टनरशिप एट will क्या होता है, पार्टनरशिप एट will के बारे में। तो यहां पर देखिए कह रहा है where no provision is made by the contract between the partnership for the duration of their partner और for the determination of their partnership, the partnership is a partnership at will. इसी को हम लोग partnership as a partnership as a will के नाम से जानते हैं। आगे देखिए कह रहा है where no provision is made in contract between the partner as a duration of their partnership, is one at will की बात कर रहा है। अभी हम इसके जब डेफिनेशन क्लॉजेस में चलेंगे तो इनके डेफिनेशन क्लॉजेस को भी पार्टिकुलरली रीड करके आपको समझाने का काम करेंगे कि पार्टनरशिप एट will क्या होता है। कह रहा है while section 8 deals with the particular partnership and states के बारे में बता रहा है। अब पार्टिकुलर पार्टनरशिप क्या होता है इसके बारे में थोड़ी सी इंफॉर्मेशन यहां पे शेयर किया गया है। Particular partnership, a person may become a partner with another person in the particular adventure और अंडरटेकिंग्स की बात यहां पे सिर्फ और सिर्फ पार्टिकुलर पार्टनरशिप के बारे में बता दिया। जो हमारा मेन टॉपिक स्टार्ट होता है वो है इसेंशियल ऑफ पार्टनरशिप, क्योंकि यहां से हमारे examination में क्वेश्चन हमको देखने के लिए मिलता है कि क्या होता है इसेंशियल्स ऑफ पार्टनरशिप में। आइए इसको हम ध्यान से एक एक करके पढ़ने वाले हैं। कह रहा है, थोड़ा सा आप लोगों को ब्लर दिख रहा होगा बट मैं पढ़ रहा हूं, मैं रीड कर रहा हूं, चीजें आप लोगों को समझ में आएंगी। As per the partnership act there are three essential elements which are necessary to constitute a partnership, namely there must be an agreement. पहले ही हम लोगों ने एग्रीमेंट के बारे में ऑलरेडी पढ़ने का काम किया है। एग्रीमेंट मैंने आपको बताया था सेक्शन 2 के डेफिनेशन क्लॉजेस में, इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट के सेक्शन 2 में आपको एग्रीमेंट का डेफिनेशन देखने के लिए मिलेगा। कमेंट सेक्शन में आप हमको जरूर बताइएगा कि कौन सा सेक्शन है, सेक्शन नंबर 2 में अगर आप देख रहे हैं तो। Between all of the person concerned the agreement must be shared profit of the business. जो मेन इंटेंशन होता है, क्या मेन इंटेंशन होता है? शेयर। क्या शेयर? तो इसी प्रॉफिट को शेयर करना मेन इंटेंशन होता है। जब जब हम पार्टनरशिप बिजनेस की बात करते हैं तो पार्टनरशिप बिजनेस में हमें क्या इंपॉर्टेंट होता है? तो शेयरिंग ऑफ प्रॉफिट, और जो भी प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो प्रायर हम लोग डिसाइड कर लेते हैं उसी के बिहाफ पे हम लोग क्या करते हैं, शेयरिंग करते हैं प्रॉफिट्स को एक दूसरे में। And the business must be carried on by all or any of the partner acting for all. These are explained below. इन सभी चीजों को हम यहां पर देखने का काम करेंगे। सबसे पहले हम एग्रीमेंट को देखेंगे कि क्या होता है एग्रीमेंट, किस तरह से एग्रीमेंट को परफॉर्म किया जाता है, किस तरह से एग्रीमेंट को बनाने का काम किया जाता है, क्योंकि जो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो हमारा एग्रीमेंट ही है। पार्टनरशिप की बात करते हैं। There must be an agreement और कॉन्ट्रैक्ट ऑफ पार्टनर। या तो एग्रीमेंट उसको कहिए या फिर कॉन्ट्रैक्ट कहिए। और जब जब आप लोग कॉन्ट्रैक्ट कहेंगे तब तब हम आपको याद दिलाएंगे सेक्शन नंबर 1 से लेकर के सेक्शन नंबर 75 के प्रोविजंस को। आगे कह रहा है between two or more person the agreement from which the relationship of partner May be express, it may also be implied. ये एक्सप्रेस भी हो सकता है और इंप्लाइड भी हो सकता है। ऐसा नहीं कि सिर्फ और सिर्फ एक्सप्रेस ही हो, इंप्लाइड नहीं हो। जब जब हम एक एग्रीमेंट में एंटर करते हैं, जब जब हम एग्रीमेंट करते हैं तो वहां पे क्या हो सकता है, जो भी हमारा रिलेशनशिप होता है या तो वो एक्सप्रेस हो सकता है या फिर इंप्लाइड हो सकता है, दोनों में से कोई ना कोई एक हो सकता है। साथ ही साथ कह रहा है and the act और conduct of the partnership showing a mutual understanding between them. सबसे इंपॉर्टेंट बात यही है कि म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग दोनों पार्टनर्स में होनी चाहिए। पता चला कि एक पार्टनर कर रहा है कि नहीं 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 ये तुम राम कर रहे हो, एक पार्टनर कर रहा है नहीं नहीं तुम रहीम कहे थे, तुम राम कैसे कहे थे। नहीं, जब तक दोनों के बीच में एक अच्छी म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग, एक अच्छी केमिस्ट्री नहीं हो, तब तक पार्टनरशिप हमारा ज्यादा दिनों तक रन नहीं करेगा। इसीलिए लोग कहते हैं, आप स्कूल कॉलेजेस की अगर बात करते हैं तो आप उसी फ्रेंड के साथ बैठना पसंद करते हैं जिसके साथ आपकी अच्छी मित्रता होती है, जिसके साथ आपकी अच्छी बातचीत होती है, जिससे आपकी अच्छी बनती है। ऐसा नहीं कि जो जिससे आपका कभी बातचीत नहीं हुआ आप उसके बगल में जाकर के बैठते होंगे और बात करते होंगे, ऐसा नहीं होता है। इसी तरह से सेम आपके इस पार्टनरशिप बिजनेस में भी है। पार्टनरशिप बिजनेस ये कहता है कि भाई हम बिजनेस तो परफॉर्म करेंगे लेकिन उसी के साथ करेंगे जिसके साथ हमारा म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग बहुत ही शानदार हो। साथ ही साथ कह रहा है hence it can be oral और रिटन। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट, यहां पे छोटा सा ही पॉइंट दिया है लेकिन इंपॉर्टेंट पॉइंट दिया है कि ये क्या हो सकता है, it can be oral और रिटन। जो एग्रीमेंट हमारा होता है वो ओरल भी हो सकता है या फिर रिटन भी हो सकता है, दोनों फॉर्मेट में आपको यहां पर देखने के लिए मिल रहा है। दूसरा हमारा जो पॉइंट है शेयरिंग ऑफ प्रॉफिट बिजनेस की बात कर रहा है। किसकी बात कर रहा है? तो sharing profits of the businesses. और मैं इनिशियल स्टेजेस से आप लोगों को कह रहा हूं कि जब जब हम बात करते हैं पार्टनरशिप की बात करते हैं, कॉन्ट्रैक्ट की बात करते हैं, तो मेन हमारा जो पर्पस होता है वो प्रॉफिट ही पाना होता है, क्योंकि जब तक ये साहब नहीं मिलेंगे तब तक हमारा किसी चीज को करने में मन नहीं लगेगा। तो ये क्या कह रहे हैं, अब इनको समझने की आवश्यकता है। There must be an existence of a business और a trade with a motive earning profit. यहां पे जो हमारा मोटिव होता है वो होता है अर्निंग प्रॉफिट करना, क्योंकि जब तक हमको कोई प्रॉफिट नहीं होगा क्यों हम पार्टनरशिप में एंटर करना चाहेंगे, क्यों हम अपना दिन भर अपना सरदर्द करना चाहेंगे और उसके बाद से पता चले कि हमको कुछ प्रॉफिट ही ना हो। आदमी काम वही करना चाहता है जहां पे म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग अच्छी हो और जहां पे उसको कहीं ना कहीं ये प्रॉफिट भाई साहब मिल रहे हो, ये मिल रहे हो, वहीं पे व्यक्ति काम करना चाहता है और उसी की बात हमारा partnership act बात कर रहा है। क्योंकि जब जब हम पार्टनरशिप की बात करेंगे तब तब कहीं ना कहीं वो पैसे की बात करेगा, तब कहीं ना कहीं वो प्रॉफिट्स की बात यहां पे करने वाला है। साथ ही साथ कह रहा है the partnership and the business must be done with an intention to earn profit. इनका इंटेंशन क्या होता है, मेन इंटेंशन क्या होता है? मेन इंटेंशन यही होता है To earn profit. क्योंकि मैं बार बार आप लोगों से कह रहा हूं, जब तक प्रॉफिट नहीं मिलेगा तब तक करने से क्या फायदा। मैं आप सभी लोगों के सामने यहां पे वीडियो क्रिएट कर रहा हूं, ये वीडियो अगर 10,000 लोग 20,000 लोगों के पास ना पहुंचे तो फिर इतना मेहनत करने का, इस डिजिटल बोर्ड के माध्यम से आपको बताने का क्या फायदा है? कोई फायदा नहीं है। क्योंकि जब आप ज्यादा से ज्यादा लोग देखेंगे तभी ये ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचेगा। और शेयर कौन करेगा? आप ही लोग करेंगे। मैं पूरे वीडियोस में कभी नहीं बोलता हूं कि आप वीडियोस को शेयर करिए, लाइक करिए, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। सेम एज यूजुअल कि जब तक प्रॉफिट नहीं होगा तब तक कोई भी बंदा कोई काम नहीं करने वाला है। वही चीज यहां पे बताई जा रही है। Without this there can be no business. अब आप कहेंगे कि क्यों नो बिजनेस? भाई साहब अगर ये नहीं मिलेंगे प्रॉफिट, भाई साहब नहीं मिलेंगे तो हम क्यों बिजनेस करना चाहेंगे? नहीं करना चाहेंगे ना। मेन इंटेंशन क्या है भैया? पैसा रहेगा तो हर एक चीज हम खरीद लेंगे, हर एक चीज हम कर लेंगे। लेकिन जब ये पैसा ही नहीं रहेगा, जब हमारे पास प्रॉफिट नाम का कोई चीज ही नहीं आ रहा है, दिन भर हम काम कर रहे हैं और काम करने के बाद रिजल्ट क्या आ रहा है? रिजल्ट वही जीरो आ रहा है, तो फिर हम क्यों वो वर्क करें? वर्क करें कि रिजल्ट कुछ ना कुछ इन्हांस हो। अब काम भी कर रहा है, रिजल्ट भी जीरो आ रहा है, तो हम क्यों उस काम को करेंगे? हम उस काम को नहीं करेंगे। वही चीज यहां पे समझाने का काम कर रहा है। There must be an agreement to share profit from the business. However, the agreement to share losses is not an essential elements of the partnership. यहाँ पे लॉसेस को शेयर करना ये एसेंशियल एलिमेंट्स नहीं होता है indian partnership act 1932 की जब जब हम बात करते हैं। आगे देखिए कर रहा है, if there is an agreement to share the losses to this should be borne in the profit sharing ratio. जब जब हम प्रॉफिट की बात करते हैं तब तब हम कैसे शेयर करते हैं, तो एक प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो हम क्रिएट करके रखे हैं और उसी प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो के बिहाफ पे हम क्या करते हैं, हम एक पार्टनर से लेकर के दूसरे पार्टनर में क्या करते हैं, प्रॉफिट्स को शेयर करने का काम करते हैं। कर रहा business carried on by all और एनी ऑफ the partner. देखिए ऐसा भी होता है, कुछ स्लीपिंग पार्टनर भी हमारे होते हैं। जब हम इसको अंदर और भी गहराई से हम इसको पढ़ेंगे, जब main examination के पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ेंगे, तो एक एक चीज आपका यहाँ पे कॉन्सेप्ट क्लियर होने वाला है। कह रहा है in partnership each partner act as a principal as well as the agent on the behalf of the partner, thus it essential to have to mutual agency. Business अगर कैरिड किया जाता है पार्टनरशिप का तो ये कैसे होता है, ये एक टाइप का म्यूचुअल एजेंसी होता है और उसी म्यूचुअल एजेंसी के बिहाफ पे ही इस नेचर के बिजनेस को कैरिड किया जाता है, इस बिजनेस को परफॉर्म करने का काम किया जाता है। हमारे पास और भी है, जैसे काइंड्स ऑफ पार्टनरशिप की हम बात करते हैं, on the basis of duration की हम बात करते हैं, साथ ही साथ पार्टनरशिप एट फिक्स्ड पीरियड की हम बात करते हैं, साथ ही साथ हम यहाँ पे बात करते हैं on the basis of extend to the business की बात करते हैं। यहाँ पे हम पार्टिकुलर पार्टनरशिप को देखना चाहते हैं, साथ ही साथ जनरल पार्टनरशिप को हम देखना चाहते हैं, और भी हमारे पास काइंड्स ऑफ पार्टनरशिप है। इन सभी जगहों से हमारे examination में कंटिन्यूअसली हमसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो साथियों ये जो अभी तक मैं आप सभी लोगों के लिए सेशन लेकर के आया था, ये अभी तक हमारा पार्ट फर्स्ट था। अगर आप लोगों का पॉजिटिवली अप्रोच होगा, अगर आप लोगों को लगता है कि मेरा बताया हुआ चीज समझ में आ रहा है और यहां से आपके examination में भी क्वेश्चन बनने वाले हैं, तो आप हमारे कमेंट सेक्शन में लिखेंगे तो मैं आप सभी लोगों के लिए पार्ट 2 भी लेकर के आऊंगा और इसी अंदाज में पार्ट 2 भी डील करूंगा। फिर मिलेंगे एक नेक्स्ट वीडियोस में एक नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।